दोस्तो इस धर्ती पर इंसानों का अस्तित्त हजारों लाखों वर्स से है लेकिन धर्ती पर इंसानों का जन्म कैसे हुआ आखिर धर्ती पर इंसानों जैसी इंटेलिजेंट प्रजात कैसे आई इसको लेकर कई मनगडंत कहानिया प्रचलित हैं जैसे इंसानों का विकास बंदरों से हुआ है जर आप सोच कर देखिए इस धरती पर लाकों सालों से करोडों प्रजातियां अस्तित्व में रही है जिन में से केवल बंदर ही आधुनिक मानम में विक्सित हो पाए फिर यसे कई सवाल है जिसका जवाब बेग्यानकों के पास नहीं बलकि इंसानों की उत्पत्ति का राज कुछ और ही है अब सच क्या है यह आपको कुछी मिन्टों में पता चल जाएगा क्या सचमे मानम का विकास बंदरों और आधिमानम से हुआ था या कहानी कुछ और ही है दोस्तो साइन्स की माने तो आज से करीब 40,000,000 साल पहले अफरीका के पूरवी इलाके में एक नई परवत संकला का निर्माड हुआ इस्ट अफरीकान रिफ्ट वेली ये परवत यहाने वाली मौसमी हवाओं के लिए एक अबरोध बन गई थी और इस वज़े से यहां के जंगलों में बारिसानी बंद हो गई बारिस ना आने से यहां के जंगल सूखने लगे साथ ही यहीं इसी जंगल में रहते थे एप्स ये पेंड के उपर रहते थे जहां इनको खाने की कोई कमी नहीं थी जिस वज़े से यह हमेशा पेडों पर ही रहते थे लेकिन अब यहां समय के साथ साथ सूखा पढ़ने लगा बिना बारिस के जंगल पूरी तरह साफ हो कई हजार सालों के विकास कांड के बाद हमारे पूर्वा जब दो पेरों पर चलने लगे इसे उरुजा कम खर्च होती थी और ये चलते हुए भी खा सकते थे और इनका दिमाग भी तेजी से बढ़ रहा था दोस्तों ये धेरे धरे होसियार बन रहे थे समय के साथ साथ वि ये सबसे बड़ी खोज थी ये उन्हें गर्मी रोसनी और अंधेरों में सुरच्छा देती थी और उसी बज़े से परिवार भी बनने लगा आग में पका मांस चबाने में कम उर्जा खत्म होती थी और इसी बज़े से ये उर्जा उनके धिमाग में खर्च होने लगी और धेरे धेरे इन से मानब का विकास हुआ अब दोस्तों जब जब या पढ़ने या सुनने में आता है कि इनसान पहले बंदर था या हमारे पूरवच पहले बंदर थे और फिर धेरे धेरे उसने खुद ही सब कुछ सीख लिया और आज इतना बड़ा बैग्यानी यूग भी तब स्वायस्चर के कुछ और नहीं होता खासकर यह देखकर भी कि आज किसी भी बंदर को इनसान बनाने की कोशिस में खुद इनसान ही मदारी बन जाता है लेकिन बंदर में नावमात्र का भी बदलाव नहीं आता मनस के विकास करम की इस बैग्यानिक थियोरी को लेकर हमारे मन में कुछ सवाल हमें साथ से रहे हैं जिनके जवाब मुझे आल तक नहीं मिले लेकिन अपने सवालों का जिक्र करने से पहले मैं चार्ल्स डार्विन की इविलेशन थियोरी और बंदरों से इंसान बनने तक के देखते हुए दी ती डार्विन ने देखा कि फिंच नाम का एक छोटा सा पक्षी कई दीपों में पाया जाता है लेकिन हर एक दीप में इस पक्षी की सारी बनावट खासकर उसकी चोंच में बहुत अंतर था फिंच चीडिया की इस बिसेस्ता को देखते हुए डार्विन ने अपना नेचरल सलेक्षन और इबलेशन का सिद्धानत दिया डार्विन के अंसार जो भी जीप जिस माहूल या बातारण में रहता है वा खुद को उसी बातारण में ढालने की कोशिज करने लगता है ताकि उसका जीवन और उसके आने आली पीडियां बच सकें इसी मान और खाने पीने के साधनों और तरीकों में बदलाओ था इस वज़े से एक ही तरह की फिंच चडिया के अलगलग दीपों पर जाने पर उनकी सारी रिक बनावट खासकर चौच में भी बदलाओ आता गया जैसे किसी दीव पर फलो को खाने वाली लंबी चौच वाली फि हमुपग किया जिससे दानतके अंसार इंसानों का विकास सीधे बंद्रों या चिम्पाञ्जी से नहीं हुआ बलकि बंदर चिम्पनजी और मानब का प्राइमरी सॉर्स तो एक ही है फिंच छिडिया की तरह अप सवाल मानबर चिम्पेंजी का वा प्राइमरी अ difका स्कौन सबी नसले या प्रजातियां सामिल हैं जो मनस हो या मनस जैसी हो इसमें मनस से चिंपेंजी गोरिला और औरंग उटान आधिके बंस आते हैं अब दोस्तों जब सवाल पूछा आता है कि इस ठीवरी से आज के बंदरों चिंपेंजी या गोरिला में क्यों कोई बजलाव नहीं पेड़ों से उतर कर जमीन पर चलने का रास्ता चुना था वे अपना जीवन बचाना चाहते थे इसलिए उन्होंने खुद में विकास किया लेकिन गोरिला चिंपांजी को ऐसा करने की जुरत महसूस नहीं हुई वे पेड़ों पर ही खुसें और इसलिए वे अपना विकास करके इंसान बनने की कोशिस नहीं करते लेकिन अब सवाल यह है कि आज के बंदरों को इंसान बनने की जुरत महसूस क्यों नहीं हो रही जब जंगल तेजी से कटते जा रहे हैं जंगली जानवरों का तेजी से सिकार हो रहा है जंगलों में आज दिन भेंकर आग लगने की वह अगर ढाया के जंगलों के लिह दोस्तों कि आप overe attrib के जंगलों में जर्फा लाव, लाना चाहते हैं, अगर जंगलों में रहन Якम में सबस्दे करते हैं. तो भी जादा जिनों तक जीवित नहीं रह पाते। क्या वाब इना प्रेक्टिस के दो पत्थरों से आग जलाकर दिखा सकता है लेकिन जिन आदिवानों के दिमाग का विकास भी नहीं हुआ था उन्होंने अपने आप ही आग जलाना सीख लिया या वाद कहीं तक भी सही नहीं लगती दोस्तो तीसरी बात की जानबर और पक्षियों की कई ऐसी प्रजातियां हैं जो हजारों लाकों सालों से आज तक अपने इस्थान पर आये मौसमी बदलाओं की बज़े से हर साल गुरूप बनाकर सेकडों मिलों का सफ़र तैय करके प्रवास करने के लिए दूसरे इस्थानो पर लोट जाते हैं अब अगर यहावास सही है कि बंदर इंसान चिंपेंजी आधिके प्राइमरी सोर्स या पूरूजों ने प्रथी पर हो रहे बदलाओं के चलते अपना इस्थान बदलने का फैंसला किया और इस बज़े से उन्होंने पेंडों से उतर कर जमीन पर दो प किसी भी किताब में बही मिलता है जैसे वे आज हैं यानि जब से मानव साब बना है तब से क्यों किसी भी दूसरे जीपजनतों में कोई विश्यस बदलाओं देखने को नहीं मिला। है यह बस साही है कि अलग-अलग जगों पर अलग जलवाई उतापमान प्रकृतिक साधन और रहन सेन के अंतर के चलते किसी भी प्रजात की सारी रिग बनावट उसकी आदतों आदि में बदला वा सकता है जैसे इनसानों के बीच रहने अलिय बल्ली और जंगलों में रहने अलिय बड़ी विल्ली या चीता बाग आदि में बहुत अंतर होता है और यही बात हम इंसानों में भी है लेकिन यह एंतर इतना बढ़ जाए कि कोई जानबर ही इंसान बन जाए या किसी प्रजाती की पूरी तरह पहचान ही बदल जाए इस वात पर एकिन करना बहुत मुश्किल है दोस्तों आपकी क्या राय है इस वीडियो के कमेंट सेक्षन मे जरूर देना और इस वीडियो को भी अपने फ्रेंड्स में सेर कर देना और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें